Myself Poonam Yadav, Marwari College Ranchi. Dear student, आज मैं आईए सेकेंड ईयर के बच्चों को पुनः Objective Questions और आंसर बता रही हूँ। पहला क्वेश्चन है, भारतीय समाज का इतिहास कितने वर्षों की अवधि का है, यानी कितने समय का है। इसमें ऑप्शन में है पहला 2000 वर्ष, तीसरा है दूसरा 3000, सी नंबर 4000 एंड डी नंबर 5000। इसका सही आंसर है डी 5000 वर्षों का। भारतीय समाज का इतिहास 5000 वर्षों का है। दूसरा क्वेश्चन, उपनिवेशवाद की देन है। ऑप्शन में है ए राष्ट्रवाद, बी आधुनिकीकरण, सी नए वर्गों का जन्म एंड डी उपयुक्त सभी। सही आंसर है डी नंबर उपयुक्त सभी। तीसरा, राष्ट्रवाद कौन सा तथ्य है? ऑप्शन ए मनोवैज्ञानिक, बी सामाजिक, सी आर्थिक एंड डी इनमें से कोई नहीं। सही आंसर है ए नंबर मनोवैज्ञानिक। राष्ट्रवाद मनोवैज्ञानिक है। चार नंबर, वर्गों के बीच वह कौन सा तत्व है जो समाज में वर्गों के अस्तित्व का बोध कराता है? ऑप्शन ए सहयोग, बी प्रतियोगिता, सी संघर्ष एंड डी समायोजन। सही आंसर है सी नंबर संघर्ष। पांचवा क्वेश्चन, समुदाय सबसे छोटा क्षेत्रीय समूह होता है जिसके अंतर्गत सामाजिक जीवन के समस्त पहलू आ जाते हैं। यह कथन किसका है? Option A Ginzberg, B Davis, C Bogaerts, D MacIver एवं पेज। सही आंसर है बी नंबर डेविस। छठा क्वेश्चन है, जनसंख्या की दृष्टि से विश्व में प्रथम स्थान किसे प्राप्त है? जनसंख्या की दृष्टि से विश्व में प्रथम स्थान किसे प्राप्त है? ऑप्शन ए भारत, बी चीन, C Pakistan and D Nepal. सही आंसर है बी चीन। सातवां क्वेश्चन, जनसंख्या वृद्धि का कारण है। ए ऑप्शन ए अशिक्षा, बी कम आयु में विवाह, सी पुरुष संतान का महत्व एंड डी उपयुक्त तीनों। सही आंसर है डी नंबर उपयुक्त तीनों।
आठवां क्वेश्चन, जनसंख्या का विज्ञान कहलाता है। ऑप्शन ए समाजशास्त्र, बी मानवशास्त्र, सी अर्थशास्त्र एंड डी जननांकी। सही आंसर डी नंबर जननांकी। जनसंख्या का विज्ञान को क्या कहते हैं? जनांकी, जनाकिकी। नौवां क्वेश्चन है, पुरुषों के उपयोग से संबंधित है। या नौवां क्वेश्चन है, लड़कियों की विवाह की न्यूनतम आयु कानूनन निर्धारित है। ऑप्शन ए पंद्रह वर्ष, बी सोलह वर्ष, सी सत्रह वर्ष एंड डी अठारह वर्ष। सही आंसर है अठारह वर्ष। दसवां क्वेश्चन है, किसने कहा है गांव वह नाम है जो प्राचीन कृषकों की स्थापना को साधारणतः दर्शाता है? Option A Kirby, B Sims, C Desai and D Bergel. सही आंसर है बी नंबर सिम्स। ग्यारहवां क्वेश्चन, किसने कहा कस्बा एक नगरीय व्यवस्थापन के रूप में परिभाषित किया जा सकता है जो पर्याप्त आयामों के ग्रामीण क्षेत्र पर आधिपत्य रखता है? Option A Mayer, B Cohan, C Ratzel and D Bergel. सही आंसर है डी बर्गल। बारहवां क्वेश्चन, ए तीन तत्व, पहला प्रकृति पर प्रत्यक्ष निर्भरता, दूसरा सीमित आकार एवं तीसरा घनिष्ठ और प्राथमिक संबंध किस समुदाय से संबंधित है? तीसरा का ऑप्शन है ए ग्रामीण समुदाय, बी नगरीय समुदाय, सी कस्बा एंड डी महानगर। तीसरा का सही आंसर है ए नंबर ग्रामीण समुदाय। तेरहवां क्वेश्चन है, यह कथन किनका है? जिन बृहद क्षेत्रों में लगभग सभी या अधिकांश महत्वपूर्ण मानवीय हितों की संतुष्टि हो जाती है उनको ग्रामीण समुदाय मान लेने के लिए समाजशास्त्रियों के बीच झुकाव बढ़ता जा रहा है। Option A P H Landis, B D Sanderson, C N L Sims and D इनमें से कोई नहीं।
तेरहवां का सही आंसर है C number N L Sims. चौदहवां क्वेश्चन है, निम्नांकित में क्या ग्रामीण समुदाय की विशेषता नहीं है? ऑप्शन ए सीमित आकार एवं घनत्व, बी गतिशीलता, सी प्राथमिक संबंध एंड डी एकरूपता। तेरहवां का सही आंसर है बी नंबर गतिशीलता। चौदह नंबर का क्वेश्चन है, ग्रामीण शब्द की व्याख्या में लैंडिस ने निम्न में से किस तत्व की चर्चा नहीं की है? ऑप्शन ए प्रकृति पर प्रत्यक्ष निर्भरता, बी सीमित आकार, सी जजमानी व्यवस्था एंड डी घन घनिष्ठ और प्राथमिक संबंध। सही आंसर है सी नंबर जजमानी व्यवस्था। पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है, हर व्यक्ति जानता प्रतीत होता है कि नगर क्या है, परंतु किसी ने इसकी संतोषजनक परिभाषा नहीं दी है। यह कथन किसका है? Option A Gajraj Chauhan, B R Bierstedt, C G H Fichter and D E E Bergel. सही आंसर है D number E E Bergel. सोलह नंबर का क्वेश्चन है, इसकी एक विशिष्ट जीवन शैली और मानसिकता होती है और ये सभ्यता के जनक एवं संवाहक माने जाते हैं। ऑप्शन ए ग्रामीण समुदाय, बी कस्बा, सी नगरीय समुदाय एंड डी औद्योगिक समुदाय। सही आंसर है सी नंबर नगरीय समुदाय। सोलह नंबर का क्वेश्चन है, नगरीय समुदाय की विशेषता नहीं है। ऑप्शन ए बड़ा आकार एवं घनत्व, बी उदार मानसिकता, सी गतिशीलता एंड सी सजातीयता। सही आंसर है डी नंबर सजा सजातीयता। सोलह नंबर का क्वेश्चन है, किसने कहा है अत्यधिक वर्ग विषमताएं नगर का लक्षण है? Option A Dubey, B Bogaerts, C Smith and D Davis. सही आंसर है बी बोगार्ट्स। बोगार्ट्स ने ही कहा है अत्यधिक वर्ग विषमताएं नगर का लक्षण है। सत्रह नंबर का क्वेश्चन है, मानवीय निवास स्थान का वह स्वरूप जो जीवन क्रम एवं क्रियाओं में गांव एवं नगर दोनों प्रकार के तत्वों से मिलकर निर्मित हैं, ऑप्शन ए गांव, बी कस्बा, सी नगर एंड डी इनमें से कोई नहीं। सही आंसर है कस्बा। अठारह नंबर का क्वेश्चन है, प्राकृतिक पर्यावरण के निकट है। ऑप्शन ए औद्योगिक समाज, बी शहरी समाज, सी नगरीय समाज एंड डी ग्रामीण समाज। सही आंसर है डी ग्रामीण समाज। उन्नीस नंबर का क्वेश्चन है, कृषक समाज हैं। ऑप्शन ए गांव, बी कस्बा, सी नगर एंड डी इनमें से कोई नहीं। सही आंसर है ए नंबर गांव। बीस नंबर क्वेश्चन है, मानव समाज एवं संस्कृति का इतिहास कहाँ से शुरू होता है? ऑप्शन ए नगर से, बी शहर से, सी गांव से और डी इनमें से कोई नहीं। सही आंसर है सी नंबर गांव से। इक्कीस नंबर का क्वेश्चन है, प्रत्येक सामाजिक घटना की भांति गांव भी एक ऐतिहासिक समूह है, यह कथन किनका है? A A R Desai, B N L Sims, C P H Landis and D A C Dubey. सही आंसर है A number A R Desai. आज का लेक्चर मैं यहीं समाप्त करती हूँ।